तो पिछले Part में हमने देखा था कि अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर ने सभी को अपने पास बुला लिया था और उसके बाद वो सभी को बताते हैं कि वो लोग सिलेक्ट हो चुके हैं। साथ ही सभी मास्टर्स अपने अपने स्टूडेंट्स को आपस में बांट लेते हैं और अब वो लोग उनके हाथ पर एक सील बनाते हैं, जिससे ये कंफर्म हो जाएगा कि उन सभी को एक एक दूसरे स्टूडेंट्स का साथ देना है। तो अब इस Part की स्टार्टिंग पिछले Part के आगे से ही होती है, जहां पर अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर अब नाइली को भी सील दे दी थी और इसके बाद वो सभी स्टूडेंट से कहते हैं कि आज से तुम मुझे अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर नहीं बल्कि मास्टर कहकर बुलाओगे। तो इस पर वो तीनों भी हाँ करते हैं। अब नाइली अभी मन में यही सोच रहा था कि चलो अच्छा ही हुआ जो इन्होंने गॉडेस यूयान के बारे में नहीं पूछा। अब इसके बाद अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर कहते हैं कि तुम्हारे पास तीन महीने का समय है, तुम आराम से अपनी फैमिली से मिलो, उन्हें गुड बाय कहो, क्योंकि एक बार जब लिटिल लिंग लॉन्ग वर्ल्ड का दरवाजा खुल गया तो उसके बाद हम पाँच साल के पहले वापस नहीं आएंगे। अब नाइली आगे आकर अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर से कहता है कि मास्टर अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जिस पर अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर कहते हैं कि कहो, अगर मैं उसे पूरा कर सका तो मैं जरूर करूंगा। अब नाइली उन्हें बताता है कि वो सिटी ऑफ लाइट से आए हैं और जैसा कि सभी को पता है कि अभी हर ह्यूमन सेक्ट्स पर कितना खतरा फैला हुआ है, तो ऐसे में ये लोग अगर उधर चले गए तो यहाँ पर सिटी ऑफ लाइट को कौन प्रोटेक्ट करेगा। इसलिए नाइली कहता है कि जब हम वहाँ रहेंगे तो क्या आप हमारी सिटी ऑफ लाइट की देखभाल कर सकते हैं। तो अब इस पर अंडरवर्ल्ड कंट्रोलर कहते हैं कि सारी दुनिया में सारे ह्यूमन सेक्ट खत्म हो रहे हैं और तुम्हारी सिटी ऑफ लाइट अभी तक बची हुई है, इसका जरूर ही कोई बड़ा कारण होगा, लेकिन तुम चिंता मत करो, मेरा एक पुराना दोस्त था जिसने मुझ पर भरोसा दिखाया था, इसलिए मैं जब तक हूँ तब तक सिटी ऑफ लाइट को कोई कुछ नहीं कर सकता। अब ये सुनकर नाइली खुश होता है, लेकिन उसके मन में बहुत से सवाल आ चुके थे। सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि आखिर अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर का कौन दोस्त है जो कि सिटी ऑफ लाइट को बचाना चाहता है, और दूसरा एक और बहुत बड़ा सवाल ये कि आखिर अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर के इस मुखौटे के पीछे किसका चेहरा छुपा हुआ है, मतलब असलियत में अंडरवर्ल्ड का कंट्रोलर है कौन। साथ ही नाइली ये भी सोच रहा था कि अगर अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर सिटी ऑफ लाइट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो कुछ साल बाद सिटी ऑफ लाइट खत्म क्यों होने वाली है। वैसे इस चीज को अपनी पिछली लाइफ में ही देख चुका हूँ, इसलिए उसे पता है कि आगे क्या होने वाला है। लेकिन अब इसके बाद नाइली के मन में बहुत डराने वाली चीज आती है। नाइली सोचता है कि पिछले टाइम सिटी ऑफ लाइट खत्म हो चुकी थी और अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर कह रहे हैं कि जब तक वो रहेंगे तब तक सिटी ऑफ लाइट को कुछ नहीं हो सकता, तो कहीं इसका मतलब ये तो नहीं कि वो जाने वाले हैं, मतलब कि वो मरने वाले हैं। लेकिन अब नाइली इसके आगे कुछ भी सोचे कि तभी शियाओयू आगे आ जाता है और नाइली से कहता है कि तुम अब लिटिल लिंगलोंग वर्ल्ड में जाने वाले हो, इसलिए तुम्हें वहां पर अपना ज्यादा ख्याल रखना होगा। तो इस पर नाइली भी हाँ करता है, मगर लू को शियाओयू का नेचर थोड़ा अजीब लग रहा था। अब इसके बाद अंडरवर्ल्ड के कंट्रोलर कहते हैं कि चलो अब तीन महीने बाद मिलेंगे, तब तक के लिए तुम्हारी जर्नी अच्छी हो। और फिर इसके बाद वो उन लोगों को पास वापस भेज देते हैं।
अब ये लोग बाहर आ चुके थे, मगर यहाँ पर नाइली कुछ सोच रहा था तो शियाओ निंगर उससे पूछती है कि तुम क्या सोच रहे हो, क्या हम सिटी ऑफ लाइट नहीं जा रहे? जिस पर नाइली कहता है कि हम जरूर जाएंगे क्योंकि फिर हम पाँच साल तक हम उनसे नहीं मिल सकते, मगर अभी के लिए मैं दूसरी जगह जाने का सोच रहा हूँ। अब इस पर लो बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड दिखाता है और वो बोलता है कि आखिर अब हम कौन सी जगह जा रहे हैं, क्या वो कोई घूमने की जगह है? तो इस पर नाइली उससे कहता है कि हम श्राइन डेजर्ट जा रहे हैं। वैसे गाइस इस श्राइन डेजर्ट में बहुत बुरी चीज हुई थी और इस चीज का पता हमें अभी खुद ही लग जाएगा। तो अब अगले सीन में ये लोग पहुंच जाते हैं श्राइन डेजर्ट में। यहाँ आकर जेन्यून आगे बढ़ते जा रही थी और नाइली अभी बस उसे ही देख रहा था। और फिर हम उसकी पिछली लाइफ का एक सीन देखते हैं। इसमें नाइली और जेन्यून दोनों अकेले यहाँ इसी डेजर्ट में आए थे और आगे बढ़ते जा रहे थे। अब हम देखते हैं कि वो किसी लड़ाई से यहाँ पर आए हैं क्योंकि जेन्यून के फेस पर खून लगा हुआ था। अब इसके बाद हम देखते हैं कि नाइली के पीछे अचानक से एक अजीब सा डार्क ऑरा दिखता है और अब वो नाइली पर हमला करने वाला था, लेकिन तभी जेन्यून नाइली को हटाकर उसे बचा लेती है, लेकिन अब वो अटैक जेन्यून को लग गया था। तो अब अभी प्रेजेंट में नाइली ये सब सोचकर बहुत दुखी था, यहाँ तक कि उसकी आंख में आंसू आ रहे थे। पर अब शियाओ यू उससे पूछती है कि तुम्हें क्या हुआ है, तुम इतने उदास क्यों हो? जिस पर नाइली उससे कहता है कि ज्यादातर हर इंसान के जीवन में कुछ लोग ऐसे आते हैं जो कि उसके साथ बहुत कम टाइम के लिए होते हैं, लेकिन उसकी जिंदगी भर की यादें बन जाती हैं। अब नाइली की बातें सुनकर शियाओ निंगर मन में सोच रही थी कि मेरी लाइफ के वो पर्सन तुम हो, लेकिन फिर वो खुद के भी आंसू पोंछती है और कहती है कि तुम ये कैसी बातें कर रहे हो, अभी तो तुम ये बताओ कि जिस डेजर्ट गोल्डन पैलेस की बात तुम कर रहे थे वो कितनी दूर है, हमें जल्दी आगे बढ़ना चाहिए। और अब इतना कहकर वो खुद ही आगे बढ़ जाती है। अब यहाँ नाइली भी आगे बढ़कर जेन्यून के पास जाता है और उससे पूछता है कि क्या हुआ, जिस पर जेन्यून उसे बताती है कि इस जगह पर आने के पहले मुझे अजीब सा फील होने लगा था, साथ ही मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर मेरी कुछ यादें हैं जिसमें मैं कभी बहुत ज्यादा खुश हूँ तो कभी अचानक से बहुत ज्यादा दुखी। अब नाइली उसकी बातें सुनकर बहुत शौक था। वो जेन्यून को पकड़ता है और कहता है कि क्या तुम्हें कुछ याद आ रहा है? तो इस पर जेन्यून कहती है कि मुझे नहीं पता, मेरे मन में अचानक से ये सब बातें कहाँ से याद आ रही हैं, जबकि मैं तो इस जगह पर कभी आई भी नहीं हूँ। अब नाइली को ये सब बहुत अजीब लग रहा था। वो जेन्यून से पूछता है कि तुम्हें क्या याद है, जिस पर जेन्यून बताती है कि ये यादें हमारी ही हैं, मुझे तुम ही दिख रहे हो। साथ ही अब उनके मन में पहले के बहुत सारे सीन आने लगे थे। वो कहती है कि हमारे पीछे बहुत सारे डेमोनिक बीस्ट पड़े थे जिनसे हम भागते भागते यहाँ आ गए। मगर अब जेन्यून को भी ये सब बहुत अजीब लगता है। वो कहती है कि मैं तो आज तक कभी यहाँ नहीं आई, पर फिर आखिर ये सब मुझे क्यों दिखाई पड़ रहा है। अब ये सब देखकर नाइली मन में आता है कि कहीं जेन्यून भी तो फिर से रिबॉर्न नहीं हुई है, लेकिन फिर वो सोचता है कि ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि टाइम एंड स्पेस वाली बुक तो सिर्फ उसी ने यूज की थी। अब नाइली उससे कहता है कि तुम अपने दिमाग पर थोड़ा और जोर डालो और बताओ मुझे कि तुम्हें क्या-क्या याद आ रहा है, जिस पर अब जेन्यून और ज्यादा ध्यान लगाती है। और फिर हम इसी डेजर्ट के रात के सीन को देखते हैं जहां पर एक टेंट लगा था, मगर फिर इसके बाद ये Part यहीं पे खत्म हो जाता है। तो शायद आपको वीडियो पसंद आई होगी, इसीलिए प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा आगे के वीडियोस के लिए। तो अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care.